नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे पोस्ट ऑफिस की एक खास पॉपुलर स्कीम के बारे में, जिसमें 2023 में कई चेंजेस किए गए, जिसके बाद ये स्कीम काफ़ी लोगों के बीच में पॉपुलर है। इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट और इन्वेस्टमेंट अमाउंट को लेकर के जो चेंजेस किए गए हैं, इसके बाद अच्छा खासा रिटर्न इस स्कीम में भारतीय नागरिक को मिल रहा है। ये पोस्ट ऑफिस की MIS scheme है, मंथली इनकम स्कीम। तो इसकी पूरी डिटेल्स देखने के लिए आप वीडियो अंत तक देखिएगा। साथ ही अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको फाइनेंस और इंश्योरेंस से रिलेटेड ही videos देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों, अब हम इस वीडियो में देखते हैं कि इस स्कीम में पहले और अब में क्या बदलाव हुए हैं, क्योंकि ये स्कीम काफ़ी पुरानी स्कीम है, काफ़ी समय से पोस्ट ऑफिस के माध्यम से इसे रन किया जा रहा है। लेकिन अभी 2023 में और फरवरी 2023 के बजट सत्र के दौरान इस स्कीम में कई बड़े बदलाव किए गए हैं। उसके बाद से ही ये स्कीम काफ़ी पॉपुलर हुई है, जिसके अंदर की एक अच्छा खासा रिटर्न लोगों को मिल रहा। तो इस स्कीम के अंदर कोई भी भारतीय नागरिक निवेश कर सकता है, चाहे वो माइनर हो या फिर एडल्ट हो। आप इसके अंदर दो तरीके से अपना निवेश का अकाउंट भी ओपन करवा सकते हैं, एक सिंगल अकाउंट और एक ज्वाइंट अकाउंट। इस स्कीम के अंदर अगर आप ज्वाइंट अकाउंट ओपन कराते हैं तो वहाँ पर अभी चार लाख पचास हज़ार रुपये तक आप निवेश कर सकते हैं, और अगर ज्वाइंट अकाउंट ओपन कराते हैं तो उसके अंदर आपको नौ लाख रुपए तक का अमाउंट एक मुश्त आप इस स्कीम के अंदर जमा करा सकते हैं। साथ ही 1 अप्रैल 2023 से इस स्कीम में कुछ बड़े बदलाव भी किए गए हैं, जहां पर अगर आप सिंगल अकाउंट ओपन कराते हैं तो चार लाख पचास हज़ार रुपये की जगह पे आप नौ लाख रुपए तक सिंगल अकाउंट के अंदर जमा कर सकते हैं। साथ ही अगर आपने ज्वाइंट अकाउंट ले रहे हैं तो जहां आपको 1 अप्रैल के पहले अभी 9 लाख रुपए जमा कर पा रहे हैं, वहीं 1 अप्रैल 2023 के बाद इस स्कीम के अंदर ज्वाइंट अकाउंट में आप 15 लाख रुपए तक निवेश कर सकते हैं। साथ ही इस स्कीम में ज्वाइंट अकाउंट के अंदर 3 लोग भी मिलकर के आप ज्वाइंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, यानी कि कोई भी दो एडल्ट, साथ ही अगर उनका बच्चा है वो अभी माइनर है तो वो भी इस स्कीम के अंदर अकाउंट ओपन करवा सकता है।
अगर हम इस स्कीम का रेट ऑफ इंटरेस्ट देखें पिछले चार साल का, तो 2020 में इस स्कीम के अंदर 6.60 परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट था, क्योंकि जब कोविड का दौर चल रहा था और उस समय रेट ऑफ इंटरेस्ट सभी के काफ़ी डाउन हुए थे। उसके बाद 2021 में भी सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा था 6.60 का ही, और उसके बाद 2022 में इस स्कीम के अंदर रेट ऑफ इंटरेस्ट इंक्रीज किए गए थे, 6.60 से बढ़ा करके 6.70 कर दिया गया था। लेकिन 2023 में इस स्कीम के रेट ऑफ इंटरेस्ट में काफ़ी बड़ा बदलाव किया गया, जिसके अंदर 7.10 परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट कर दिया गया था। वही रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी भी इस स्कीम के अंदर जनवरी 2023 से लेकर के मार्च 2023 तक लागू है। जैसा कि कोई भी सरकारी योजना है और उसका rate of interest central government के द्वारा हर क्वार्टर में रिव्यू किया जाता है और उसके बाद ही उसमें इंक्रीज या डिक्रीज किया जाता है। जैसा कि अभी इस स्कीम के अंदर 7.1 परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है और उम्मीद है कि आगे भी यही रेट ऑफ इंटरेस्ट लागू रहेगा इस स्कीम के अंदर। यदि आप इस स्कीम के अंदर अपना अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो मिनिमम एक हज़ार रुपये से इसके अंदर अपना अकाउंट आप पोस्ट ऑफिस में ओपन करवा सकते हैं। वो चाहे आप कैश या चेक, दोनों ही माध्यम से आप अकाउंट ओपन करवा पाएंगे। साथ ही इसमें ये देखते हैं कि अगर आपने, क्योंकि इस स्कीम के अंदर पाँच साल का लॉकिंग टाइम होता है, आप पाँच साल के लिए निवेश कर सकते हैं एक मुश्त अमाउंट। उसके बाद आपको हर महीने उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट का जो भी ब्याज होता है, जो आपने अमाउंट जमा किया है, वो आपको मिलता है। तो अभी हम ये देखते हैं कि अगर आपने इस स्कीम को लेकर के इसमें अमाउंट जमा करते हैं तो क्या कंडीशंस होगी। अगर आपको कभी बीच में विड्रॉ करना हो इस स्कीम को मैच्योरिटी के पहले, तो क्या कंडीशंस होंगी। इस स्कीम में अगर आपने जिस दिन से अकाउंट ओपन करवाते हैं उससे एक साल तक का तो इस स्कीम में लॉकिंग पीरियड होगा, यानी कि आप एक साल तक कोई भी अपना पैसा निकाल नहीं सकते हैं। सिर्फ आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसका मंथली इनकम आपको मिलती रहेगी। साथ ही एक साल के बाद दूसरे साल से लेकर के तीन साल के अमाउंट अपना निकालना चाहते हैं तो फिर एक परसेंट का आपका डिडक्शन होगा। एक परसेंट का अमाउंट डिडक्ट करके आपको वो बाकी का पूरा पैसा रिटर्न मिल जाएगा। लेकिन आप ओवरऑल मैच्योरिटी पे लेना चाहते हैं तो फिर जो भी आपने पैसा एक मुश्त जमा किया था पाँच साल कंप्लीट होने के बाद में, वो पूरा पैसा आपको रिटर्न मिल जाएगा। सिर्फ पाँच साल तक हर महीने आपको आपके एक मुश्त जमा किए हुए पैसे का ब्याज मिलता रहता है, जो मंथली इनकम के तौर पे दिया जाता है। अभी हम एक एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं कि अगर आपने इस स्कीम के अंदर अपना नौ लाख रुपए जमा करते हैं तो आपको हर महीने कितने रुपए की एक अप्रैल 2023 से इनकम मिलना स्टार्ट होगी। यदि आपने नौ लाख रुपए डिपॉजिट किया है तो हर महीने आपको पाँच हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये आपको रिटर्न मिलेगा। साथ ही अगर आप यदि आपने पंद्रह लाख रुपए का निवेश किया है तो उसके अंदर आपको हर महीने आठ हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये मंथली पाँच साल तक इनकम मिलेगी। आफ्टर मैच्योरिटी आपका जो भी पंद्रह लाख रुपए हैं वो भी मिल जाएगा। साथ ही अगर आप इस स्कीम के अंदर चाहें तो हर पाँच पाँच साल के बीच आप उसे आगे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा साथ ही आप कमेंट करके बताएं। आगे भी आपको इस चैनल पर इसी तरीके की जानकारी मिलती रहेगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो बने उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। धन्यवाद।